सुब्रता सरकार है, हाँ सुब्रता सरकार, आप ही कमेंट कर रहे थे ना CHAPTI DHARTI को लेके?
हाँ भाई।
हम्म, तो आप कहाँ पढ़े? आपने Quran पढ़ा है सुब्रता भाई मेरे?
Quran तो पढ़ा नहीं, पढ़ा तो बहुत कुछ नहीं, लेकिन हाँ जानता हूँ। ठीक है, आपने हिटलर को देखा नहीं, लेकिन आप जानते हैं दुनिया में।
अच्छा, ये चीज बकैती नहीं, बकैती नहीं आप पे। आपने जब Quran पढ़ा ही नहीं है तो यू हैव नो राइट, आपको हक ही नहीं है बोलने का कि CHAPTI DHARTI या गोल धरती। पहले एडुकेटेड बन जाइए, पहले ये जहालत से निकलिए, एडुकेटेड बनिए, पढ़िए चीजों को और उसके बाद कमेंट कीजिए, है कि नहीं? इस तरीके से ट्रॉल बनने से जिंदगी बर्बाद होती है, आपकी बर्बाद हो रही है जिंदगी सिर्फ, समझ रहे सुब्रता भाई? तो पहले पढ़िए, समझ रहे? पढ़ना लिखना, पढ़ना आता है ना, पढ़िए आप चीजों को और उसके बाद आप ये कीजिएगा, ठीक है सुब्रता भाई?
आज का टॉपिक, आज का टॉपिक क्या है भाई?
आज का टॉपिक जो भी हो, आप, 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 हाँ हाँ हाँ, पढ़ना लिखना पे मैंने किया है।
पढ़ना लिखना, पढ़ना, पढ़ना लिखना। हाँ, पढ़ना लिखना।
CHAPTI DHARTI जो आप लिख रहे थे, यू आर अ ट्रॉल, आप एक ट्रॉल है, तो जिंदगी बर्बाद कर रहे हैं अपना और जिंदगी खराब कर रहे हैं।
तो तुम एक काम।
तो मैं यही चाहता हूं कि आपको नसीहत करूं कि अपनी जिंदगी खराब ना करे, पढ़े लिखे।
पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, आई ए वाई एस बनो और देश को संभालो। लेकिन नहीं।
बेचारे को पता ही नहीं, कोई रेफरेंस ही नहीं पता, कोई किताब ही नहीं पढ़ा, कोई चीज ही नहीं किया, अफसोस। <laughs> से सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 5, सूरा नंबर 39 है, आयत नंबर 5 है। इसमें Allah ताला फरमाते हैं, खलक अस्समावाति वल अर्द बिल हक, Allah ने आसमान और ज़मीन को हक के साथ बनाया है। और युकव्विरुल लैला अलन नहारी व युकव्विरुन नहारा अलल लैल, कि वो रात को दिन में लपेट देते हैं और दिन को रात में लपेट देते हैं। अब ये वर्ड जो युकव्विरु का वर्ड अगर आप लोग देख रहे होंगे, इसका ट्रांसलेशन अगर इंग्लिश का ट्रांसलेशन कोई देखता है जैसे कि, तो उसमें ओवरलैप करना या मर्ज करना, ये सब वर्ड को यूज किया जाता है, ओवरलैप करना। तो he makes the night to overlap the day and the day to overlap the night, ऐसा बोलते हैं। उसी तरीके से उर्दू ट्रांसलेशन बोलते हैं कि वो दिन को वो क्या करते हैं और जमीन और रा-, मतलब कि Allah ने आसमान और जमीन को बनाया है, वह रात को दिन और दिन को रात पर लपेट देता है। क्या कर देता है? लपेट देता है, ये उर्दू तर्जुमा बोलता है। को-, यहाँ पे जो मेन वर्ड है युकव्विरु, ये जो वर्ड है इसका रूट वर्ड है कव्वारा का रूट वर्ड से आता है, कव्वारा का रूट वर्ड से आता है युकव्विरु। जो लफ्ज है ये लफ्ज इंपॉर्टेंट है, ये जो इस्तेमाल किया गया है इसमें। क्यों? क्योंकि अगर आप इसका तर्जुमा देखिएगा, अगर इवन अरबिक लेंस लेक्सिकन अगर हम लोग देखते हैं तो इसका मतलब होता है, जै-, कव्वारा का मतलब होता है कि जैसे कि कोई अपने सर पे पगड़ी को लपेटता है, he wound round the turban upon his head.
ठीक है, उसको बोला जाता है कारा इमामा अला रअसिही। इसका क्या मतलब होता है कि वो अपने सर पे पगड़ी को लपेट रहा है। तो लपेटने का मतलब में, और लपेटना किस पे होता है? कोई भी स्फेरिकल सरफेस पे होता है, कोई भी ऐसे सरफेस को जो कि गोल हो, कोई ऐसा सरफेस पे नहीं जो कि आपका फ्लैट हो। उसी तरीके से अगर आप हैंसवेयर अरबिक डिक्शनरी, जो मॉडर्न रिटन अरबिक डिक्शनरी है, उसको पढ़िएगा तो उसको भी कौवरा का मतलब उसमें भी लिया जाता है to make round ball shaped, मतलब क्या, स्फेरिकल शेप उसको लिया जा रहा है। ठीक है, तो ये वर्ड से क्लियर कट है कि Quran ये बता रहा है कि जमीन का जो शेप है, अर्थ का जो शेप है वो कैसा है, वो राउंड है, वो स्फेरिकल है, वो बॉल शेप्ड है और ना कि फ्लैट है। और ये हो गया आपका पहला आयत।
हमारे चैनल IRPC india को सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करें ताकि हमारा सारा वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचे।